हेलो नमस्कार करना साथियों। दोस्तों, आज की इस कहानी में एक पत्नी अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपने पति को एक कूड़े के ढेर में जला देती है। साथियों, आज की इस कहानी, जो कहानी है, इस कहानी को सुनने के बाद आप भी चौंक जाएंगे। हेलो नमस्कार साथियों, मैं केशव सैनी आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है इटावा की। उत्तर प्रदेश में एक ज़िला पड़ता है इटावा, और उस ज़िले में एक थाना पड़ता है, थाना पड़ता है बसरेहा, और उस थाना क्षेत्र में एक गांव पड़ता है लोराई रमपुरा। उस गांव का रहने वाला एक व्यक्ति होता है, जिस व्यक्ति का नाम होता है चरण सिंह। साथ ही जो चरण सिंह होते हैं उनकी आयु लगभग 45 या 46 साल के करीब में होती है। साथ ही जो चरण सिंह होते हैं उनकी जो पत्नी होती है, उनकी पत्नी का नाम होता है गीता। साथ ही जो गीता होती हैं वो उनकी पहले किसी अन्य व्यक्ति से सन 2000 में शादी होती है, जो घाटमपुर के रहने वाले होते हैं, जिसका नाम होता है संजय। उनके साथ शादी हो जाती है। अब शादी होने के पश्चात उनके दो बेटी होती हैं। साथियों, इसके पश्चात उसके जो पति होते हैं उनकी मौत हो जाती है। साथ ही अब जो गीता होती है वो उसकी शादी चरण सिंह के साथ हो जाती है। साथियों, यहाँ पर आने के पश्चात अब उनके दो बेटे होते हैं। कह सकते हैं कि दो पहली बेटी, अब उनके दो, यहाँ पर जो चरण सिंह है इनसे दो बेटे हो जाते हैं। साथियों, इसी तरह से चलता रहता है। अब कुछ, अब काफ़ी समय बीत जाता है। अब कुछ दिन पहले या कुछ महीनों पहले कह सकते हैं, इस घटना से कुछ महीने पहले जो चरण सिंह होते हैं उनकी पत्नी का एक व्यक्ति होता है जो सोनीपत का रहने वाला होता है, उसके साथ प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। साथ ही जो सोनीपत का रहने वाला होता है उसका नाम होता है जबर सिंह। जबर सिंह के साथ प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। साथियों, जैसे ही इसके बारे में जो चरण सिंह होते हैं उनको पता चलता है तो वो अपनी पत्नी को डांटते हैं और समझाते हैं, मगर साथ ही उनकी जो पत्नी होती है वो नहीं मानती है। इसके पश्चात वो अपने प्रेमी के घर रहने के लिए चली जाती है। साथियों, वहाँ पर वो कुछ दिन तक रहती है। इसके पश्चात अब इधर जो चरण सिंह होते हैं वो अपनी पत्नी के खिलाफ कोर्ट में मुकदमा दर्ज करा देते हैं। इसके पश्चात जो उनकी पत्नी होती है वो भी उधर से कोर्ट में मुकदमा दर्ज करा देते हैं। साथियों, इसके पश्चात अब कोर्ट में लगातार वो तारीख पर दोनों जन जाया करते थे। साथियों, उधर से वो अपने प्रेमी के यहाँ से जो उनकी पत्नी होती है वो कोर्ट में तारीख करने के लिए जाती थी और इधर से जो चरण सिंह होते हैं वो भी जाया करते थे। साथियों, अब इसी तरह से चलता रहता है। अब चौदह नवंबर, चौदह नवंबर दिन शुक्रवार होता है। शुक्रवार के दिन जो चरण सिंह होते हैं उनकी तारीख होती है। साथियों, उनकी जो पत्नी होती है जिसका नाम होता है गीता, वो भी तारीख पर जाती है। साथियों, जब जैसे ही वहाँ पर मिलते हैं उनकी पत्नी तो वो उनसे समझाते हैं और कहते हैं कि आप ऐसे ऐसे घर चलो। साथियों, जैसे भी बात होती है इसके पश्चात उनकी जो पत्नी होती है वो उनके साथ घर आ जाती है। आने के पश्चात अब शाम के समय आपस में दोनों में झगड़ा होता है। साथियों, यहीं से उनकी जो पत्नी होती है जिसका नाम होता है गीता, वो अपने प्रेमी से अपने पति को रास्ते से हटाने के लिए वो प्लान बनाती है। साथियों, प्लानिंग के अनुसार वो अपने प्रेमी से कहती है कि आप मेरे पति को किसी भी तरह से रास्ते से हटाएं।
किसी भी तरह से रास्ते से हटाएं। साथियों, ये बात कहती है। इसके पश्चात अब प्लान बनाया जाता है। इसके पश्चात प्लानिंग के अनुसार 15 नवंबर सन 2024 के शाम जो गीता होती है वो अपने प्रेमी को फ़ोन करती है और कहती है कि आप ऐसे ऐसे आ जाएं। साथियों, उसका जो प्रेमी होता है जिसका नाम होता है जबर सिंह, वो गांव में आ जाता है। अब आने के पश्चात उनकी जो पत्नी होती है वो अपने पति जिसका नाम होता है चरण सिंह, उनसे कहती है कि हम तुम आलू का बीज देखने के लिए चल रहे हैं। साथ ही उसके जो पति होते हैं वो चले जाते हैं। साथ ही उधर जो जबर सिंह होता है वो वहाँ पर पहले से ही उपस्थित होता है। साथ ही अब दोनों मिलकर जो चरण सिंह होते हैं, चरण सिंह की हत्या कर देते हैं। हत्या करने के पश्चात वो उसके सबको प्राथमिक एक गांव में प्राथमिक विद्यालय होता है उसमें ले जाते हैं और कुछ कूड़ा इकट्ठा करते हैं और उसके सब में आग लगा देते हैं। साथियों, जिससे जो कोई भी व्यक्ति है उसको ये ना पता चले कि ऐसे ऐसे उन्होंने उसकी हत्या की है। साथियों, अब अगले दिन 16 नवंबर सन 2024 दिन शनिवार होता है। शनिवार के दिन जो गांव के लोग होते हैं उनको एक जला हुआ अध जला अध जला सब दिखाई देता है। साथियों, जैसे ही उनको अध जला सब दिखाई देता है, इसके बारे में वो इसकी सूचना एक थाना पड़ता है बसेहर, उस थाने की पुलिस को सूचना देते हैं। दोस्तों, सूचना मिलने के पश्चात जो पुलिस होती है वो वहाँ पर पहुँच जाती है। पहुँचने के पश्चात जो पुलिस होती है वो उस सबको देखती है और इसके पश्चात जब पता चलता है कि वो ऐसे ऐसे गांव के जो चरण सिंह होते हैं उनका सब होता है। साथियों, पुलिस जो उनके घर वाले होते हैं उनको सूचना देती है और इसके पश्चात जो उसका सब होता है उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। इसके पश्चात जो पुलिस होती है, जो मृतक के परिवार वाले होते हैं उनसे पूछताछ करती है। साथ ही पूछताछ के दौरान जो मृतक की पत्नी होती है जिसका नाम होता है गीता, वो पुलिस से कहती है जो उसके देवर होते हैं उसके देवर ने उसके पति की हत्या की है। साथ ही जो पुलिस होती है अब पुलिस खुलासा करने के लिए लगातार जांच कर रही होती है। साथ ही जो पुलिस होती है वो लगातार जांच करती है और जांच के दौरान पता चलता है कि जो मृतक की पत्नी होता है उसकी एक व्यक्ति के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा होता है। साथ ही जैसे ही पुलिस को जैसे ही पुलिस को इसके बारे में पता चलता है, जो पुलिस होती है, जो मृतक की पत्नी होती है जिसका नाम होता है गीता, उसको गिरफ्तार कर लेती है और इसके पश्चात उससे पूछताछ करती है। साथ ही पूछताछ के दौरान वो बार बार मना करती है, मगर जब पुलिस उससे सख्ती से पूछताछ करती है तो वो इस जुर्म को कबूल कर लेती है और जो भी पूरी कहानी होती है इसके बारे में बताती है। साथियों, उसका जो प्रेमी है जिसका नाम होता है जबर सिंह, वो फिलहाल में फरार है। जो पुलिस है वो लगातार उसको पकड़ने के लिए दबिश गिर रही है। सत्रह नवंबर सन दो हज़ार चौबीस को बसरेहर थाने की जो पुलिस होती है उसने इस केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने जो मृतक की पत्नी होती है जिसका नाम होता है गीता, उसको गिरफ्तार कर लिया है और उसका जो प्रेमी होता है जिसका नाम होता है जबर सिंह, उसके लिए लगातार पुलिस दबिश कर रही है। साथियों, फिलहाल में जो गीता है उसको जल्द ही जेल भेज दिया जल्द ही जेल भेज दिया जाएगा। इसके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। साथियों, आज की इस कहानी में आपने सुना ही होगा कि एक पत्नी ने अपने प्रेमी को पाने के लिए अपने ही पति को जान से खो दिया। साथियों, आज की जो कहानी है, इस कहानी को सुनाने के उद्देश्य से किसी व्यक्ति को परेशान करना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है कि आज हमारे समाज में जो लोग हैं वो किस तरह की हरकत कर रहे हैं, जैसा कि आपने आज की इस कहानी में सुना। साथियों, आज की जो कहानी है, मैंने इस कहानी को पढ़कर तैयार किया है TV nine news, Amar Ujala news, Dainik Bhaskar news और आज तक न्यूज़। इन सभी न्यूज़ से पढ़कर जो आज मैंने आपको कहानी सुनाई, इसको तैयार किया था, जिसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा। साथियों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप सभी लोग मस्त रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।